Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं बना रही हूँ हरी मटर की खस्ता kachori, वो भी बिल्कुल आसान तरीक़ों से। चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। Kachori बनाने के लिए मैंने दो कटोरी मैदा लिया है। अब इसमें हम थोड़ा सा अजवाइन डालेंगे, थोड़ा सा नमक डालेंगे स्वाद अनुसार, और पाँच छः चम्मच करीब हम इसमें रिफाइंड ऑयल डालेंगे। आप चाहे तो घी भी डाल सकते हैं और अच्छा टेस्ट आएगा। अब इसको अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे ताकि हमारे कचौड़ियाँ खस्ता बने और टेस्टी लगे। मिक्स करके जो हाथ में लेके देंगे, इस तरह लड्डू की तरह बने, समझो हमारा अच्छी तरह तेल मिक्स हो चुका है। अब इसको हम गर्म पानी से आटे को गूंद लेंगे। इसका बिल्कुल रो, रोटी का डो जैसे बनता है उसे थोड़ा सा टाइट आटा गूंदेंगे और उसे गूंद के तैयार कर लेंगे और इसमें ऊपर से तेल लगा देंगे और इसको एक घंटे के लिए रख देंगे। तब तक हम फीलिंग तैयार कर लेंगे। इसके लिए मैंने एक कटोरी मटर लिया है, उसमें मैं धनिया और मिर्च डाल के उसको दरदरा पीस लूँगी। इसको ज़्यादा महीन नहीं पीसना है, इसको थोड़ा दरदरा पीसेंगे तो टेस्ट टेस्ट और अच्छा आता है। देखिए इस तरह पीसना है आपको। अब इसको तड़का लगाएंगे। इसके लिए मैंने कढ़ाई में तेल डाला है। इसमें मैं थोड़ी सी जीरा, साबुत धनिया, थोड़ा सा धनिया पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर, थोड़ा सा सौंफ पाउडर डालकर उसको अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद हम इसमें थोड़ी सी हल्दी डालकर और दो चम्मच करीब हम बेसन डाल देंगे। बेसन डालकर उसको अच्छी तरह मिक्स करेंगे। बेसन डालने से टेस्ट बहुत अच्छा आता है। इसको ब्राउन होने तक इस बेसन को भूनेंगे। फिर इसके अंदर हम पीसी हुई मटर ऐड करेंगे। ऐड करके इसको फिर अच्छी तरह हम चलाएंगे और भूनेंगे उसको। इस फीलिंग को हम मीडियम आंच में भूनेंगे अच्छी तरह से। मटर की kachori बहुत ही टेस्टी बनती है और बहुत ही अच्छी लगती है खाने में। आप ज़रूर ट्राई करिए एक बार, और वीडियो पसंद आए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। इसमें हम नमक और लाल मिर्च थोड़ी सी और आमचूर पाउडर डाल के अच्छी तरह इसको मिक्स कर देंगे और इसको चलाएंगे और अच्छी तरह भून लेंगे इसको। इस तरह हम चला चला के इसको भूनेंगे। ये हमारा तैयार हो चुका है अच्छी तरह फीलिंग हमारी। अब kachori बनाना स्टार्ट करते हैं। अब जो हमने आटे का डो लगाया था मैदे का, अब उस उसकी हम लोई बनाएंगे।
लोई बनाकर उसको थोड़ा सा बेल लेंगे ताकि हम उसमें फीलिंग कर सकें। अभी हमारा बेल चुका है। अब इसमें मटर की फीलिंग कर देंगे इस तरह। अब इसको चारों साइड से बंद कर देंगे ऐसे करके, जैसे मोमोज बनाते हैं। अब इसको तो पोटली बनाकर इसको बंद कर देंगे इस तरह। इसको दबा दबा कर हाथों से भी प्रेस कर कर करके ऐसे इसको फैलाएंगे हम। फिर इसको हम बेलन की मदद से हल्के हाथों से इसको बेलेंगे, ज़्यादा दबा के नहीं बेलना तो ये फीलिंग बाहर आ जाएगी। इसको हल्के हाथों से बेलना है एकदम, जितना बड़ा आपको शेप चाहिए उतना बड़ा बेल लें। इसको इस तरह हम बेल लेंगे। अब इसको हम तेल में डीप फ्राई करेंगे। इसको मीडियम आंच में पकाना है अच्छी तरह से इस तरह। अगर हम तेज आंच में पकाएंगे तो ऊपर से पक तो जाएंगे पर अंदर से कच्चे रह जाएंगे। इसके लिए मीडियम फ्लेम में पकाएंगे। इसको 10 मिनट लग जाएगा पकने में। देखिए हमारा ये रेडी हो चुका है। ऐसे हम बाकियों को भी तल लेंगे। ये खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं, आप ज़रूर एक बार ट्राई करिए। इस तरह ये हमारा सारा रेडी हो चुका है। अब देखिए देखने में कितने सुंदर लग रहे हैं और खाने में भी उतने टेस्टी लगते हैं। वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को लाइक करिए।